मंगल की चाल दिखाएगी कमाल। तेरह मार्च को मंगल बदलेंगे अपनी राशि। बारह राशियों पर होगा इसका असर। कुछ राशियाँ होने वाली हैं मालामाल।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। हमारे नवग्रहों में सेनापति का दर्जा प्राप्त मंगल ग्रह है। तेरह मार्च सोमवार के दिन प्रातः चार बजकर तीन मिनट पर शुक्र की वृषभ राशि से निकलकर बुध की मिथुन राशि में गोचर करेंगे और उनके इस राशि परिवर्तन का असर सभी बारह राशियों पर पड़ेगा। उनकी चाल कुछ राशियों को मालामाल करेगी और जीवन में मंगल ही मंगल होगा। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि ज्योतिष में मंगल ग्रह को ऊर्जा का, साहस का, शौर्य का, शक्ति का, परिश्रम का, भाई व भूमि का कारक ग्रह माना जाता है। मंगल ग्रह किसी भी व्यक्ति के स्वभाव और व्यवहार पर सीधा असर डालते हैं। कुंडली में मंगल शुभ स्थान पर विराजमान हो तो राजयोग दिलाते हैं, उस व्यक्ति में जोश और उत्साह का संचार करते हैं, उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते हैं। यानी मंगल अगर आप पर मेहरबान हो तो जीवन में हर ओर मंगल ही मंगल होता है, लेकिन कमजोर या अशुभ मंगल जिंदगी में अमंगल का विष घोल देता है। वैसे तो मंगल ग्रह को ज्योतिष शास्त्र में एक क्रूर ग्रह माना गया है, लेकिन जब मंगल शुभ होते हैं तो व्यक्ति को साहसी बनाते हैं, सेना पुलिस जैसे क्षेत्रों में उच्च पद प्रदान करते हैं। वहीं जब ये अशुभ होते हैं तो व्यक्ति को क्रोधी बना देते हैं। मंगल ग्रह एक निश्चित अवधि में एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करते हैं और शुभ व अशुभ फल देते हैं। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि पंचांग के अनुसार मंगल ग्रह तेरह मार्च सोमवार के दिन प्रातः चार बजकर तीन मिनट पर मिथुन राशि में विराजमान होंगे। इस राशि परिवर्तन का शुभ और अशुभ प्रभाव अलग-अलग राशियों पर पड़ेगा। हालांकि पांच राशियां ऐसी हैं जिन्हें इस अवधि में जमकर लाभ होगा। आज की इस पोस्ट में इन्हीं राशियों के बारे में मैं आपको बताऊंगा, इसलिए इस पोस्ट को अंत तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे इस पेज को फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर पोस्ट अच्छी लगे तो इसे शेयर भी कीजिएगा। मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि मंगल के राशि परिवर्तन से जिन राशियों को लाभ होगा उनमें पहली भाग्यशाली राशि मेष राशि है। मंगल का गोचर मेष राशि वाले के जीवन में खुशियां लेकर आएगा। घर और व्यापार में आप तालमेल बैठाए रखने में सफल रहेंगे। निजी संबंधों में मधुरता आएगी। बुजुर्गों का स्नेह हासिल होगा। परिस्थिति आपके पक्ष में बदलने के संकेत हैं। रिलेशनशिप में नयापन आएगा। दूसरी भाग्यशाली राशि शुक्र की वृषभ राशि है। मंगलेशी राशि में अभी तक गोचर कर रहे हैं और मार्च को जब वह बुध की मिथुन राशि में आएंगे तो वृषभ राशि वालों को भी काफी फायदा देंगे। इस अवधि में वृषभ राशि वालों के विदेश जाने के रास्ते खुल सकते हैं, रुके हुए काम पूरे होंगे, वसीयत से जुड़े मामले सुलझ सकते हैं, पॉजिटिव एनर्जी आपके भीतर बनी रहेगी, मैरिड लाइफ बढ़िया रहेगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी। आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े किसी अनुभवी व्यक्ति का आपको मार्गदर्शन भी हासिल होगा। तीसरी भाग्यशाली राशि बुध की कन्या राशि है। मंगल ग्रह का गोचर कन्या राशि वालों को लाभ दिलाएगा। इस अवधि में मोटे पैकेज की नौकरी का ऑफर आ सकता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी। कैरियर संबंधी चिंता दूर होगी। कारोबार में नई उपलब्धि मिल सकती है। घर में उचित जो है वो आपका माहौल जो है वो बना रहेगा। चौथी भाग्यशाली राशि शुक्र की तुला राशि है। तुला राशि वालों के लिए मंगल का जो गोचर है वो बेहद शुभ साबित होगा। बिजनेस के क्षेत्र में और प्रोफेशन के क्षेत्र में प्रगति होगी। पुरानी अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की है तो उससे लाभ मिलेगा। आर्थिक उन्नति के योग बन रहे हैं। परिवार में धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है। पुराने मित्रों के साथ मुलाकात के मौके मिलेंगे। प्रेम संबंधों में पारिवारिक स्वीकृति भी हासिल होगी। पांचवी भाग्यशाली राशि वृश्चिक राशि है। तेरह मार्च को होने वाला मंगल का राशि परिवर्तन वृश्चिक राशि वालों के लिए शुभ रहेगा। यदि आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इससे बेहतर समय नहीं होगा। आर्थिक स्थिति के लिए समय बहुत अच्छा रहने वाला है। किसी नए प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो आने वाले टाइम में आपको बहुत मुनाफा देगी। कैरियर में भी नई उड़ान आएगी। खासतौर पर राजनीति में सक्रिय लोगों को बड़ा औहदा या सम्मान मिल सकता है। पैतृक संपत्ति, पैतृक व्यापार से लाभ के योग भी हैं। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मेरे पेज से जुड़े रहिए, मेरे पेज को फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।